आज मैं आपके साथ मॉमा चटनी की रेश्पी शेयर करने जा रही हूं वैसे तो चटनियां बहुत तरग के बनते हैं मॉमा के लिए और जो मेरी सब्सीर पसिंद्रा चटनी है उसी की रेश्पी मैं आज आपके साथ सेयर करने जा रही हूं तो चलिए देख लेते हैं इसी बनाने के लिए मैंने क्या के लिए हैं तो मैंने लिए हैं 600 गराम टमाटर और 6 गराम लिए हैं यह सफेद तिल थोरा सा फ्रेश धनिया काट कर लिए हैं और 6 गराम मुख़ली भी लिए हैं यानि पीनट और एक बड़े चमच मेथी दाना नमक एक बड़े चमच या स्वादानस्वार एक इंच अधरक का टुकड और 3-4 हरी मिर्च इसमें उज़ करेंगे तो अब चलिए चतनी बनाने की तयारी करते हैं तो गैस पर एक पेन अधवाद कुकर डाल कर तो कुकर गराम करके तिल डाल लिए हैं और एक पैचुला की शहायता से इस तरह से मीडियम फ्लेम पर ही इसे भूनेंगे और बहुत ज देखिए इस तरह का है तिल भूनने के बाद थोड़ा फूल जाते हैं और थोड़ा कलर भी चेंज हो जाते हैं अब अभी इन्हें साइड में रखते हैं और सेम कुकर में एक बरे चमज तेल डाल कर इसे गैस पर फिर से चरहा लिए हैं गैस अन कर लिए हैं और इन में मेथ मेथी दाना को हम तब तक पकाएंगे जब तक एक डार्क ब्लेक कलर का न हो जाए उससे कम पकाएंगे तो चत्नी कर भी हो जाएगी तो देखिए मेथी दाना भी पकर इस तरह का है और अब देखिए डार्क ब्लेक कलर हो चुका है साइद केमरा में आप अच्छी तरह से नही एक मिनट तो अब मुंख़ली भून चुके हैं अब इससे ज्यादा हम नहीं भूनेंगे अब इसमें डाल लेते हैं लाशन लाशन अफशनल है इसलिए मैंने पहले नहीं दिखाए थी लेकिन डालिये गया तो आउट टेस्ट बढ़ेगी चतनी में तो थोरी देर इनहीं भू लिए हैं यदि आप फ्रेस ले रहे हैं तो टेमाट्रों को चाटुट्रे में कटकर ली जेगा तो जल्दी से गलेगे तो सारी टेमाट्रों को इस तरह से रख लेते हैं अब सारी चीजों को अच्छी तरह से चलाते हुए 1-5 मिनट भूल लेते हैं अब इन में की दालते हıl दो बड़ें चमच पानी संदान का निए में लौ फ्लेंट पर पका लेते हैं घंदा होने देुष को अब कुकर ठंडा हो चुके हैं तो ढ़कन खोल लेंगे देंगे गरम गरम में नहीं पीषेंगे हम चटनी नहीं तो मिक्सर का धकन उचट सकते हैं तो थोरी दिर ठंडा कर लेते हैं तो अब ठंडा हो चुके हैं तो अब हम चटनी पीषना शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम यह तील डालेंगे मिक्सिजार में और पहले ही नहीं प में डालना भुल गई हो इस बक डालने से भी होगा, तो अब इन में डालते हैं नमक, आप अपने स्वाधनस्वार भी डाल सकते हैं और हरा धनिया हुआ अब मिक्सी का ड़कन बन करके हम चटनी को बारीट विष लेंगे, तो चट्नी का पेस्ट इस तरह का है अभी इसमें हम पानी डाल कर पीशेंगे तो इसमें ज्यादा है चट्नी अभी तो एक बॉल में निकाल लेते हैं तो अब मैं पीने का पानी डाल रही हूँ चट्नी में और टोटल चट्नी में मैं एक कप से थोरा सक्कम पानी ले रही हूँ तो आधा चट्नी में अभी आधा पानी डाल लिए हैं और आधा में यानि अभी बॉल में जो चट्नी निकाल कर रखे हैं उसमें डाल कर पीछ लोगी अब हम मिक्सर का कभर लगा कर चट्नी को बहुत बारिक पीछ लेंगे तो चलिए मैं ढकर खोल कर फिर से एक बार चट्नी चतनी को बहुत ही टेस्टी होती है चतनी और मैं चतनी में सफेद तिल डाली हूं आप उसके जगह कोई भी तिल डाल सकते हैं कलर थोड़ा फ़रक आएगा लेकिन टेस्ट काले तिल और भुरे तिल डाल रहे हैं तो और भी टेस्ट अच्छा आएगा तो आप यह चतनी ताकि आपको मेरी डेली अपडेट मिलती रहे तो फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए रेस्पी के साथ